Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Study Point. आज हम लोग IMO के chapter 2 fraction के बाकी बचे हुए कुछ क्वेश्चंस कर लेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। आप लोग भी अपना कॉपी निकाल लीजिए और एक साथ करना शुरू कीजिए। Question number 21, Akshit, Rajat, Sanjay and Nikunj each took the spelling test. चारों ने एक स्पेलिंग टेस्ट दिया, उनमें से किसका कितना सही हुआ? अक्षित का हुआ 7 आउट ऑफ 10, रजत का हुआ 3 आउट ऑफ 10, संजय का हुआ 4 आउट ऑफ 5 एंड निकुंज का हुआ 2 आउट ऑफ 3। तो ये जो फ्रैक्शंस दिए गए हैं ये सभी के डिनोमिनेटर्स अलग-अलग हैं। जब भी हमें कंपैरिजन वाला क्वेश्चन आएगा तो कोई लीस्ट होगा, कोई हाईएस्ट होगा, कौन मैक्सिमम है कौन मिनिमम है, तब सबसे पहले हमारा काम है कि हम सारे डिनोमिनेटर्स को एक समान कर लेंगे, मतलब एक ही डिनोमिनेटर रहेगा। उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, सारे जितने भी फ्रैक्शंस दिए गए हैं सभी के डिनोमिनेटर्स के पहले एलसीएम ले लेंगे और सभी के डिनोमिनेटर्स को इक्वल करेंगे। तो चलिए सॉल्व करना शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर 21। तो क्वेश्चन नंबर 21 अभी सॉल्व करते हैं। अक्षित का कितना सही है? 7 आउट ऑफ 10। उसके बाद रजत का 3 आउट ऑफ 4, संजय का 4 आउट ऑफ 5 और निकुंज का है 2 आउट ऑफ 3। उसके बाद हमें क्या करना है, हमें इन चारों के डिनोमिनेटर्स को सेम करना है। First make the denominator same. तो सेम करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, इन चारों के एलसीएम ले लेंगे, 10, 4, 5 और 3 का। अगर हम लोग इनके एलसीएम लेंगे तो वो आ जाएगा 60। उसके बाद सभी के डिनोमिनेटर्स को सेम करना है। Akshit is equals to seven by ten. Ten में हम कितना मल्टीप्लाई करेंगे तो 60 होगा, टेन इंटू सिक्स। अगर डिनोमिनेटर में 6 मल्टीप्लाई करेंगे तो न्यूमरेटर में भी 6, तो फोर्टी टू बाई सिक्सटी। उसी तरह से रजत का three by four into fifteen by fifteen आ गया फोर्टी टू बाई सिक्सटी। संजय का four by five into twelve by twelve is equals to forty eight by sixty. उसके बाद निकुंज का two by three into twenty by twenty, forty by sixty. तो देखिए अभी सभी के डिनोमिनेटर्स सेम आ चुके हैं। अभी हम लोग डिनोमिनेटर तो सेम है तो ऊपर के न्यूमरेटर्स को कंपेयर कर लेंगे। करने के बाद आएगा Nikunj first, Akshit second, Rajat third और संजय फोर। तो निकुंज हो गया सबसे ज़्यादा लीस्ट।
अभी चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Question number 22, a shopkeeper sell 63 kg of salt at rupees 28.45 per kg. How much money did he earn? देखिए अभी सॉल्व करना शुरू करते हैं। ये एक सिंपल नंबर है तो सॉल्व करना शुरू करेंगे। Total sale is equals to 63 kg of salt. उसके बाद पर केजी सॉल्ट मतलब 1 KG salt is equals to 28.45 rupees. तो 63 केजी सॉल्ट का प्राइस बढ़ जाएगा, मतलब हम लोग मल्टीप्लिकेशन करेंगे 63 इंटू 28.45। decimal को fraction में कन्वर्ट कर लेंगे ताकि कैलकुलेशन इजी हो। तो 2845 बाई 100 इसे मल्टीप्लाई करने के बाद आएगा हमारा 1,79,235 बाई 100। नीचे 100 में दो ज़ीरो है तो राइट हैंड साइड से दो डिजिट छोड़ के पॉइंट आ जाएगा आपका आंसर। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Question number 23, if 63.9805 equals to 6a plus 3 by b plus 9c in plus 8 by d plus 5e, then find the value of बोला गया है। फर्स्ट तो 63.9805 को हम लोग एक्सपेंडेड फॉर्म में लिख लेंगे प्लेस वैल्यू टेबल के हिसाब से। तो पहले सॉल्व करना शुरू करते हैं, चलिए तो स्टार्ट करते हैं। 63.9805 इक्वल्स टू 6 टेंस प्लेस में है तो 6 into ten plus 3 into one plus 9 tenth place में है तो 9 into one by ten plus eight hundred place में है तो 8 into one by hundred plus zero को छोड़िए और 5 टेन थाउजेंड प्लेस में है तो 5 into one by ten thousand. तो अभी देख लेते हैं क्या इनका वैल्यू दिया गया है। 6 into A plus 3 by B plus nine C plus eight by D plus five E. 6 के साथ ए मल्टीप्लाई किया गया है तो 6 इंटू टेन, 3 बाय बी बोला गया है, 3 के नीचे कुछ भी नहीं है तो 1, c into one by ten, c is equals to one by ten, eight by D मतलब d is equals to hundred और 5 इंटू ई मतलब ई है वन बाय टेन थाउजेंड। तो अभी देखते हैं हमें लिखना किसका है, किसका वैल्यू हमें निकालना है। हमें वैल्यू निकालना है four A plus seven B plus six C plus D plus three E का निकालना है वैल्यू। तो four into A four into ten plus seven into B one plus six into one by ten plus D के साथ कोई नहीं है, मतलब डी का वैल्यू हम लोग वन ले सकते हैं, one into hundred plus three into one by ten thousand. Hundred place में डी है तो डी का वैल्यू वन है तो वन, टेंस प्लेस में फोर है, वंस प्लेस में सेवन है, पॉइंट सिक्स है टेंथ प्लेस में, मतलब पॉइंट के बाद, उसके बाद हंड्रेड प्लेस नहीं है, थाउजेंड प्लेस नहीं है और उसके बाद उसके बाद थ्री है टेन थाउजेंड प्लेस में, तो डिजिट आ जाएगा forty seven point six double zero three. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, question number twenty four, which of the following statement is correct. इनमें से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है? पहला, the product of fraction are expressed as product of the numerator by product of denominator. पहला ही सेंटेंस बिल्कुल सही बोला गया है, तो चलिए सॉल्व करके देख लेते हैं। तो फर्स्ट वाला स्टेटमेंट ही करेक्ट है, the product of fraction is equals to product of numerator by product of denominator, ये बिल्कुल सही है। हम इसे एक एग्जाम्पल लेके देख लेते हैं कि जब भी मल्टीप्लिकेशन दिया गया होगा fraction का, सबसे ये इजी है, numerator into numerator divided by denominator into denominator. Two by three into four by five, numerator है टू इंटू फोर और डिनोमिनेटर है three into five, eight by fifteen answer. चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, question number twenty five. Mohit go for shopping to a mall, he brought a pair of jeans and one shirt. एक पेयर जीन्स और दो शर्ट खरीदे। तो देखिए यहाँ पे स्टोर पी, क्यू और आर के प्राइस दिए गए हैं पेयर ऑफ जीन्स के लिए और शर्ट के प्राइस दिए गए हैं। तो first question, at which store should Mohit shop to spend the least amount of money. इनमें से कौन से स्टोर में मोहित को सबसे कम प्राइस पे करना पड़ेगा for a pair of jeans and two shirt. Second question बोला गया है, Mohit brought a pair of jeans from store R, one shirt from store P and another shirt from store Q. If he had rupees one thousand then how much money will be left. उसके पास कितने पैसे बचेंगे? तो चलिए सॉल्व करना शुरू करते हैं पहले ए को। तो फर्स्ट मोहित ने क्या क्या खरीदे? One pair jeans plus two shirt. अभी सबसे कम अमाउंट कहाँ पे वो स्पेंड करेगा जानने के लिए हम लोग तीनों स्टोर्स के प्राइस को निकाल लेंगे। तो पी वन पेयर जीन्स के लिए one into three nine nine point seven zero plus two shirt के लिए two into two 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 point four zero. उसी तरह से स्टोर क्यू Four forty nine point nine zero into one, two twenty four point eight zero into two, और आर स्टोर का हो गया one into four ninety nine point five zero plus two into two zero four point six zero. अभी निकाल लेंगे one into three ninety nine point seven zero plus two into two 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 point four zero आएगा फोर फोर्टी फोर पॉइंट एट। इसे ऐड करने के बाद आ जाएगा एट फोर्टी फोर पॉइंट सिक्स। उसी तरह से क्यू का निकाल लेंगे four four nine point nine zero plus four forty nine point six equals to eight ninety nine point five. उसी तरह से R four ninety nine point five zero plus four zero nine point two nine zero eight point seven. तो सबसे लीस्ट अमाउंट कहाँ पे स्पेंड हुआ? स्टोर पी में सबसे कम प्राइस आ रहा है। तो अभी क्वेश्चन बी का सॉल्यूशन निकालेंगे। उसने जीन्स खरीदा स्टोर आर से, जहाँ पे कि प्राइस है one into four ninety nine point five zero. एक शर्ट खरीदा क्यू स्टोर से और एक पी स्टोर से, तो one into two two four point four zero और एक शर्ट का प्राइस है one into two two four point eight zero. अभी तीनों को हम लोग जब निकाल के ऐड कर लेंगे तो आएगा nine forty six point seven. उसके पास वन थाउजेंड रुपीज़ है बोला गया है, तो one thousand minus nine forty six point seven fifty three point three zero आपका आंसर आ गया। तो आंसर आ गया fifty three point three zero. तो हम लोगों ने बाकी बचे हुए सारे क्वेश्चंस डिस्कस कर लिए हैं, आप लोग एक एक बार कर लीजिएगा। Then thank you for watching, take care.